तो यह बेसिकली discrete math है, यहाँ पे दिया हुआ है proof that 19 to the power 20, यह relation का हम congruence relation बोलते हैं, 1 mod 180, इसका मतलब क्या होता है, बान यह कि आप 7 को 2 से division कर रहे हैं, तो 3, 6, remainder में 1 आ रहा है, मतलब आप इसको ऐसे लिख सकते हो, 7, congruence, 1, mod जिससे आप division कर रहे हैं, mod 2, अब 2 से division कर रहे हैं, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, तो यहाँ पे दिया हुआ है 19 to the power 20, congruence of 1, mod 180, ठेक है, तो 19 into 19 करके हम देख लेते हैं, 19 into 19 कितना आता है, 361, तो 361 को अगर हम 180 से division कर लेते हैं, तो remainder कितना आएगा, 180 to the 360, तो remainder आपका आड़ा है, 1, मतलब हम लिख सकते हैं, 361, 361, congruence 1, क्योंकि यह remainder में है, mod 180, इस type से, अब हमको क्या लाना है, तो इसको हम लिख सकते हैं, 19 square, congruence 1, mod 80, mod 180, clear, अब यहाँ पे लाना क्या है, 19 to the power 20, तो इसको, तो इसके power में अगर हम, तो इसके power में अगर हम 10 ले लेते हैं, तो यहाँ पे भी क्या आएगा, इसका power में 10, तो यहाँ पे क्या रहा है, mod 180, तो 19 to the power 2 into 10, that means 20, congruence 1 to the power 10, that means 1, mod 180, proof, यह है आपका proof, clear, अब यहाँ पे देखिए, अगर आप 7 का square कर देते हो, तो यहाँ पे 7, इससे देखिए, 7, 1, mod 2, अगर आप 7 का square कर देते हो, तो 7 का square, 1 का square, mod 2, 7 का square, that means 49, congruence 1, mod 2, अब practically देख लो, 7 का square, that means 7 का square, से आप mod 2 को division करते हो, तो क्या आएगा, 7 का square, that means 49, 49 से आप 2 को division करो, तो 24, that means 48, यहाँ पे भी 1 ही आ रहा है, ठीक है, तो यह relation अपका सही है, यह math, discrete mathematics में बहुत important है, मकाउट यह WVT में बहुत बार आया है, Thank you.